पूर्वी भारत में लू का प्रकोप, पूर्वोत्तर क्षेत्र में बारिश और आंधी तूफान की संभावना। मौसम विभाग ने अरुणाचल प्रदेश, असम में अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश, बर्फबारी की चेतावनी जारी की है। साथ ही कुछ क्षेत्रों में ओलावृष्टि की संभावना भी है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने पूर्वानुमान जारी करते हुए कहा कि पूर्वोत्तर भारत में 9 अप्रैल तक भारी बारिश, तूफान की गतिविधियां जारी रहने की संभावना है, जबकि पूर्वी और प्रायद्वीपीय भारत के कुछ हिस्सों में अलग दो दिनों तक लू की स्थिति का खतरा मंडरा रहा है। आईएमडी ने कहा कि सात से दस और ग्यारह अप्रैल को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, मुजफ्फराबाद और हिमाचल प्रदेश में अलग अलग जगहों पर हल्की बारिश, बर्फबारी होने की संभावना है। अगले सात दिनों तक उत्तराखंड में ऐसे ही हालात रहने की उम्मीद है। इसके अतिरिक्त सात से दस और ग्यारह अप्रैल को राजस्थान में छुटपुट हल्की से मध्यम वर्षा का अनुमान है। कई राज्यों में बारिश, ओलावृष्टि की संभावना। मौसम विभाग ने कहा कि पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से विभिन्न क्षेत्रों में हल्की बारिश, बर्फबारी होने की संभावना है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में पूरे सप्ताह अलग अलग दिन वर्षा होने की संभावना है। इस तरह राजस्थान में भी कुछ जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश होने का अनुमान है। इसके अतिरिक्त पूर्वी असम पर चक्रवाती परिसंचरण के कारण अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और अन्य पड़ोसी देशों के व्यापक वर्षा, तूफान और बिजली गिरने की संभावना जताई गई है। यूपी में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखने को मिल रहा है। आज उत्तर प्रदेश में बारिश होने की आशंका जताई गई है। इस दौरान तेज आंधी के साथ बारिश होगी। वहीं 30 से 40 किलोमीटर की स्पीड से तेज हवा चलने के आसार हैं। आज मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, मेरठ, बागपत, मथुरा, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, मुरादाबाद, अलीगढ़, ज्योतिबा फुले नगर और बिजनौर में बारिश की संभावना है। पूर्वी यूपी के इन जिलों में बारिश के आसार। 8 अप्रैल को चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, जौनपुर, मिर्जापुर, वाराणसी, सोनभद्र, चंदौली, गाजीपुर और बलिया में बारिश के आसार हैं। वहीं 9 अप्रैल को मिर्जापुर, सोनभद्र और चंदौली में गरज चमक के साथ बारिश के आसार बने हुए हैं। एमपी के इन जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। आज एमपी के छिंदवाड़ा, पन्ना, सिवनी, बालाघाट, मंडला में भारी बारिश, ओलावृष्टि की संभावना है, जिसको लेकर इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है। इसके साथ ही जबलपुर, सागर, नर्मदापुरम, नरसिंहपुर, डिंडोरी, बैतूल, जबलपुर, बालाघाट, हरदा, सीहोर जिलों में बारिश की संभावना है। वहीं 8 अप्रैल को सिवनी, मंडला, बालाघाट, डिंडोरी, रीवा, सीधी, सिंगरौली, सीहोर, राजगढ़, अनूपपुर, डिंडोरी में बारिश, ओलावृष्टि की संभावना है। वहीं 9 अप्रैल को दमोह, सिंगरौली, कटनी, सीहोर, सीधी, रीवा, बैतूल, रायसेन, शाजापुर, भोपाल, नीमच, रतलाम, झाबुआ, देवास, इंदौर, उज्जैन में बारिश के साथ साथ आंधी तूफान का अलर्ट है। राजस्थान का मौसम। राजस्थान मौसम विभाग की ओर से पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से आज शनिवार को प्रदेश के 12 जिलों में मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश की चेतावनी जारी हुई है। इसमें अलवर, बारां, भरतपुर, बूंदी, दौसा, धौलपुर, सवाई माधोपुर, झालावाड़, करौली, कोटा और टोंक जिले शामिल हैं। यहाँ येलो अलर्ट जारी किया गया है।
मौसम विभाग के अनुसार 5 अप्रैल से हिमालय के क्षेत्रों में पश्चिमी विक्षोभ दस्तक देने वाला है। इसका असर बिहार के नौ जिलों पर पड़ने की संभावना है। सात अप्रैल को पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, गया, नवादा, जबकि आठ अप्रैल को रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, गया, नवादा, बांका और जमुई ज़िले में बारिश होगी। झारखंड में मौसम का मिजाज बदल सकता है। मौसम विभाग ने अनुमान जताया है कि राज्य के कई हिस्सों में सात अप्रैल से बारिश शुरू हो सकती है। कोल्हान क्षेत्र में ग्यारह अप्रैल तक बारिश की संभावना है। राजधानी रांची में सात और आठ अप्रैल को कई स्थानों पर गर्जन के साथ बारिश हो सकती है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चल सकती है।
मौसम की हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।